नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं CineMahaul और मैं AjayBrahmatmaj। सबसे पहले आप लाइक करें और शेयर करें इस चैनल को, और उसके बाद सब्सक्राइब भी कर लें, घंटी भी बजा दें। इससे फ़ायदा यह होगा कि मेरे सारे वीडियोस के अपडेट आपको तुरंत मिल जाया करेंगे। इसके अलावा अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो Buy Me A Coffee link पर नीचे जाकर मेरे लिए कॉफ़ी ख़रीदें और मेरे साथ रहें। आज मैं बात करूंगा नई पीढ़ी की अभिनेत्रियों की। सक्रिय अभिनेत्रियों की संख्या अभिनेताओं से थोड़ी ज़्यादा है और यह बहुत अच्छी बात है। उनकी अपनी समस्याएं, उनकी पोजीशन, उनकी सैलरी, इसमें जो भी दिक्कतें हों, लेकिन हम देख रहे हैं कि लगातार अभिनेत्रियां, युवा अभिनेत्रियां आ रही हैं और पर्दे पर छा रही हैं, दर्शकों की पसंद बन रही हैं। आज की चर्चा शुरू करता हूं मैं। यह भी वर्ण क्रम के अनुसार होगा, यानी कि हिंदी के अल्फ़ाबेट के हिसाब से। तो सबसे पहले इसमें अनन्या पांडे की चर्चा करूंगा मैं। अनन्या पांडे 2019 में स्टूडेंट ऑफ the year 2 से आई थी और अब जल्दी ही इनकी दो फिल्में आने वाली हैं, गहराइयाँ और लाइगर। हम सभी जानते हैं कि यह चंकी पांडे की बेटी हैं और इन दिनों काफ़ी चर्चित हैं। दूसरा नाम अनुष्का शर्मा का लूँगा मैं। अनुष्का शर्मा अनुष्का शर्मा 2008 में रब ने बना दी जोड़ी से आई थी। यह यशराज फिल्म्स की फिल्म थी और इसमें उनके साथ शाहरुख खान थे। अनुष्का शर्मा नई पीढ़ी में ऐसी पहली अभिनेत्री हैं जिन्होंने निर्माता भी बनना पसंद किया और उन्होंने फिल्में प्रोड्यूस की। अब लगातार उनका प्रोडक्शन हाउस फिल्में, वेब सीरीज़ बना रहा है। हाल ही में उनकी नई फिल्म छकड़ा एक्सप्रेस की घोषणा हुई है, जो क्रिकेटर झूलन गोस्वामी के जीवन पर आधारित है, वह उनकी बायोपिक है। इसके बाद आलिया भट्ट का नाम लूँगा। आलिया भट्ट फिर से करण जौहर के production student of the year से 2012 में आई थी और नई पीढ़ी के अभिनेत्रियों में यह सबसे तेज़ी से और भरोसेमंद अभिनेत्री के तौर पर उभर कर सामने आई हैं। महेश भट्ट की बेटी हैं, अदाकारी में उनके स्वाभाविकता है और वह लोगों की पसंद बनी हुई है। हालांकि उनकी सड़क 2 बेहद असफल फिल्म मानी गई थी। अभी आने वाली फिल्मों में उनकी ब्रह्मास्त्र है, आर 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 है, और गंगूबाई काठियावाड़ी है। इसके बाद मैं नाम लूँगा कियारा आडवाणी का। कियारा आडवाणी फगली फ़िल्म से आई थी। बहुत छोटी फ़िल्म थी, लेकिन वह निर्देशकों की पसंद बनी और धीरे धीरे ऊपर चढ़ती रही और पिछले दिनों उनकी फ़िल्म शेरशाह आई थी जो काफ़ी चर्चित हुई थी और अभी आने वाले समय में उनकी गोविंदा मेरा नाम और जुग जुग जियो आएगी। फिर कृति सैनन कृति सैनन भी काफ़ी एक्टिव हैं। उनकी पहली फ़िल्म हीरोपंथी 2014 में आई थी। इधर लगातार छोटी बड़ी फ़िल्में कर रही हैं वो और युवा यंग फ़िल्म स्टार से लेकर के पुराने तक के बीच में वो पसंद बनी हुई हैं। उनकी आने वाली फ़िल्म वरुण धवन के साथ है, भेड़िया है। इसके अलावा आदि पुरुष भी वह कर रही हैं और अक्षय कुमार के साथ उनकी बच्चन पांडे भी आएगी। इसके बाद JanhviKapoor का नाम लूँगा मैं। JanhviKapoor बोनी कपूर की बेटी हैं, श्रीदेवी की। और इन्होंने फिर से करण जौहर के साथ धड़क फ़िल्म से शुरुआत की थी। धड़क 2018 में आई थी और अभी आने वाले समय में इनकी दोस्ताना अगर वो बन रही है तो गुड लक जेरी और मिली फ़िल्में आएँगी। फिर मैं नाम लूँगा TaapseePannu की। TaapseePannu की पहली फ़िल्म हिंदी में, वैसे तो वो साउथ में काम कर रही, हिंदी में पहली फ़िल्म चश्मे बद्दूर आई थी 2013 में। इसके बाद एक अलग पोजीशन उन्होंने हासिल की है जहां उन्हें किसी हीरो की ज़रूरत नहीं पड़ती है, उनकी फ़िल्में लगातार आ रही हैं। उनके आने वाली फ़िल्मों में लूप लपेटा, ब्लर, दोबारा, शाबाश मिथु हैं। इसके बाद मैं नाम लूँगा DeepikaPadukone का। DeepikaPadukone 2007 में ओम शांति ओम से आई थी और अभी टॉप पे मानी जा रही हैं। रणबीर कपूर और रणवीर सिंह के साथ उनकी जोड़ी खूब पसंद की गई है। वैसे वो शाहरुख खान और दूसरे कलाकारों के साथ भी काम करती रही हैं। उनके आने वाली फ़िल्मों में गहराइयाँ, सर्कस और पठान हैं। फिर ParineetiChopra, ParineetiChopra यशराज फ़िल्म से 2011 में लेडीज़ वर्सेस रिकी बहल से आई थी।
इनकी गाड़ी उतनी तेज़ नहीं चली है कहीं कहीं डगमगा गई है और अभी इनको साबित करना है। हालांकि पिछली फिल्म संदीप और पिंकी फरार में उन्होंने फिर से जाहिर किया था कि अगर मौका और सधा निर्देशक मिले तो वो बेहतरीन काम कर सकती हैं। उनकी एक फिल्म की चर्चा सुन रहा हूँ मैं, ऊंचाई की, कितनी बात सही है या फिर मैं नाम लूँगा BhumiPednekar का। दम लगाकर हईशा से वह आई थी। यह भी यशराज फिल्म्स की फिल्म थी। यह फिल्म 2015 में आई थी और BhumiPednekar ने एक अलग अंदाज से कुछ विभिन्न किस्म की भूमिकाओं से अपने को अलहदा साबित किया है। वह लगातार फिल्मों में काम कर रही हैं और निर्माता निर्देशकों की पसंद बनी हुई हैं, दर्शकों की भी पसंद बनी हुई हैं। उनके आने वाली फिल्म बधाई दो, गोविंदा मेरा नाम और रक्षाबंधन है। फिर मैं नाम लूँगा SaraAliKhan की। SaraAliKhan Kedarnath फिल्म से आई थी। सुशांत सिंह राजपूत के साथ उनकी यह फिल्म थी। अभिषेक कपूर ने इसे निर्देशित किया था। यह फिल्म 2018 में आई थी और अभी हाल ही में हमने अतरंगी रे में उन्हें एक अलग भूमिका में देखा और पसंद भी किया। अभी हाल में उन्होंने लक्ष्मण उतेकर की एक फिल्म साइन की है, वह उनकी आने वाली है। इन सारी अभिनेत्रियों की चर्चा करने के बाद मैं KanganaRanaut की अलग से चर्चा करूंगा, इसलिए कि वह इन सभी से अलहदा हैं और एक अलग मुकाम रखती हैं। अपनी पोस्ट से, अपनी गतिविधियों से और अपने बयानों से वह हमेशा विवादों में रहती हैं, लेकिन बतौर अभिनेत्री निश्चित रूप से उन पर भरोसा किया जा सकता है और उनकी फिल्में देखी जा सकती हैं। तो यह रही नई अभिनेत्रियों की सूची, लिस्ट। एक चीज़ साफ इसमें दिख रहा है कि ज़्यादातर अभिनेत्रियां करण जौहर के धर्मा प्रोडक्शन और आदित्य चोपड़ा के यशराज फिल्म्स के बैनर से आई हैं। इन्होंने ही इन नई अभिनेत्रियों को पहले दूसरे मौके दिए हैं। उसके बाद साजिद नाडियाडवाला का नंबर आता है और फिर और दूसरे लोगों का। आप बताएं आपको ये सूची कैसी लगी, और हो सकता है इसमें भी कोई नाम छूट रहा हो जो आपकी पसंद की अभिनेत्री हो, तो आप ज़रूर बताइए, अगली बार फिर उनका जिक्र करूंगा। तो आप देखते रहें CineMahaul, मेरे साथ जुड़े रहें और जैसा कि मैंने कहा, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। शुक्रिया, मेहरबानी, धन्यवाद।